Hello everyone, इस वीडियो में बात कर लेते हैं jyoti cnc automation की। क्विकली इसके एनालिसिस देख लेते हैं कि आज क्या मोमेंटम रहा है इसका, because आज ही स्टॉक लिस्टेड हुआ है। और इसके पहले चार्ट के बारे में आपको थोड़ा बाद में बताऊंगा, पहले कुछ बता देता हूँ और भी चीज़ें। यहाँ पे आप देखोगे 12.39% के प्रीमियम पे लिस्टेड हुआ, तो वो अच्छी बात है, लिस्टेड अच्छा हुआ, प्रीमियम पे सही रहा, चलना चला भी सही स्टॉक, प्रीमियम के बाद अच्छा ऊपर की तरफ निकला। बट उसके पहले कुछ और चीज़ों पर नज़र डाल लेते हैं। एक हुए कि स्टॉक डील किस चीज़ में करता है, तो यहाँ पे देखेंगे Jyoti CNC Automation is a leading manufacturer of simultaneous 5 axis CNC machines in India with a 10% market share in the country. 10% का इसका शेयर इंडिया से ही हैगा। बाकी जो डील करता है वो aerospace, defence, auto components, general engineering and other industries. ये तो हो गई कंपनी के बारे में बात, क्या मोमेंटम कैसा कंपनी आने वाले दिनों में पकड़ेगी, वो इससे पता लग जाता है कि एरो डिफेंस का फ्यूचर बहुत अच्छा है। और बात है जब auto components and general engineering, तो इसका फ्यूचर आपको पता ही है कि ऑटो सेक्टर इंडिया में कितना अच्छा बूम पर है। दूसरा देखते हैं कि इसके क्वार्टरली सॉरी इसके जो ईयरली रिजल्ट्स हैं उस पर क्या मोमेंटम हैगा इसका। तो यहाँ पे आप देखिए मार्च में जब इसके 2019 में रिजल्ट थे उसमें नेट प्रॉफिट 18 था, 20 में आप देखें तो माइनस फिफ्टी रहा और 21 में माइनस सेवेंटी। मान सकते हैं यहाँ कोविड के टर्म्स पे स्टॉक कहीं ना कहीं पुल बैक में रहा और नतीजे बिगड़े रहे। 22 में भी सिमिलर थे, बट 23 में 15 सीआर से प्रॉफिट में था। तो अभी फिर भी इसमें ये कहेंगे कि फाइनेंशियली उतनी साउंड नहीं दिख रही है। ठीक है, कोविड टाइम्स था, बट हर कंपनी का कोविड टाइम्स था, इसी का नहीं था अकेला। तो फाइनेंशियली उतनी अभी प्रेफरेबल नहीं है कि आप कहें कि हर एक ईयर में आप देखें कि अच्छा खासा प्रॉफिट निकल के आ रहा है, तो उतना आप अभी इस पर बड़ा इन्वेस्टमेंट मत लगाइएगा। दूसरी आप देखें कि इसकी जो ये है website, enabling engineering facilitating contemporary E M P S, तो वेबसाइट काफ़ी वेल डिज़ाइंड है, सारी चीज़ें अच्छी हैं, तो इन्वेस्टेड काफ़ी अच्छी है कंपनी हर चीज़ में आप देखेंगे। और जितने भी पार्ट्स बनाते हैं वो भी छोटी मोटी कंपनीज़ के नहीं बनाती है। बी एम डब्ल्यू, रोल्स रॉयस हुए, पिगट हुआ, स्वारोवस्की हुआ, टाटा, वोल्क्सवैगन, तो अच्छी खासी कंपनीज से इनके इन्वेस्टर्स से डीलिंग आएगी। अब बात करते हैं कि स्टॉक के चार्ट क्या कहता है। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे कि चार्ट में ये 15 मिनट्स का टीएफ है, इसको 5 मिनट्स का करता हूँ और थोड़ा बेहतर समझ आएगा कि आज ही लिस्टेड हुआ है। अब यहाँ पे आप देखें लिस्टिंग यहाँ कहीं हुई, इसके बाद 12% का प्रीमियम था तो पंप हुआ अच्छा खासा, सही चला स्टॉक। और आप देख रहे होंगे कि स्टॉक ने लिस्टेड होते ही साथ यहाँ से जो रिटर्न्स निकाल दिए वो 15% थे। तो स्टॉक ने साइडवेज हुआ कहाँ जाके, यहाँ पे हर्डल फेस हुआ 431 के आसपास, और फिर यहाँ से स्टॉक ने चैनल बनाना शुरू किया। अब चैनल की जो फॉर्मेशन बनी तो ऊपर अपने यहाँ पे रेजिस्टेंस बनी, नीचे ये एक्यूमुलेशन हुआ, फिर ऊपर रेजिस्टेंस हुई और फिर नीचे एक्यूमुलेशन हुआ।
जो समझने वाली बात है कि कभी भी जब स्टॉक लिस्टेड होता है आईपीओज में तो उसमें ये दो चीज़ें देखा करिए। पहली होती है कि जब स्टॉक लिस्टेड होता है तो जब लिस्टिंग के बाद अगर एक घंटे में स्टॉक मोमेंटम पकड़ ले ऊपर की दिशा में और फिर या तो रिटेस्टिंग करे, रिटेस्टिंग के बाद फिर से ऊपर चला जाए, तब माना जाता है कि वो सही निकला। यहाँ पे रिटेस्टिंग वगैरह कुछ नहीं हुई है, लिस्टेड हुआ, सडनली पंप हुआ और फिर भागते ही चला गया। भागने के बाद आप देखें साइडवेज हो रहा है। तो अभी इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता कि कभी फॉल आ सकता है, फॉल बन सकता है, बिकॉज अभी स्टॉक को अगर कोई चीज़ होल्ड करें तो यहाँ पे आपको वो 15 मिनट्स पे दिखेगा कि यहाँ पे ये वाला सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनते हुए नज़र आ रहा है। ये एक सपोर्ट है जो 410 पे होल्ड करके रखे हैं स्टॉक को, और दूसरा सपोर्ट बन रहा है यहाँ पे 425 के आसपास। ये दो सपोर्ट अपन को स्टॉक में दिखे हैं जो स्टॉक को होल्ड करके रखे हैं। तो ठीक है, स्टॉक सही चला है, बट जो लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट किया उनसे यही कहूँगा कि होल्ड एज इन ज़्यादा मत करिए, क्योंकि आप देखें I P Os listed premium पे हो रहे हैं, 23 में भी अच्छे हुए, 24 में जो लिस्टेड हो रहे हैं वो भी प्रीमियम पे हो रहे हैं, बट कहीं ना कहीं जब इनके नतीजे आ रहे हैं, नतीजे उतने अच्छे नहीं रह रहे हैं और उसके बाद स्टॉक्स स्लगिश हो रहे हैं। आई क्यू लाइटनिंग ले लीजिए आज की डेट में, आई क्यू लाइटनिंग प्रीमियम पे बहुत अच्छा लिस्टेड हुआ था 36%। उसके बाद आज स्टॉक कितनी ज़्यादा मशक्क़त कर रहा है, स्टॉक में पंपिंग नहीं बची है, वॉल्यूम्स नहीं आते हैं। तो लोगों से यही कहूँगा कि जो इन्वेस्टेड करे हुए इसमें पैसे, बस वो थोड़ा सा अपना समझदारी से काम लीजिए कि जितना भी बन गया है आप एग्जिट कर जाइए। मल्टीपल स्टॉक्स है मार्केट में, वहाँ इन्वेस्टमेंट बनाइए, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है ऐसे स्टॉक्स का। अगर ये साइडवेज होते हैं, क्योंकि फाइनेंस मैंने आपको बता ही दी है इसके, अगर ये थोड़ा सा पुल बैक दिखाता है और पुल बैक के बाद अगर फिर आप देखें उतनी रिकवरी नहीं पड़ पकड़ता है, या फिर आप देखें कुछ दिनों बाद स्टॉक के नतीजे आएंगे जब, और नतीजे अगर अच्छे नहीं रहे तो फिर आप देखें स्टॉक को बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी ऊपर वापस आने में। अभी के लिए ये अपने सपोर्ट्स हैं, तो कल के जो अपने लेवल्स रहेंगे, यहाँ पे आज सपोर्ट बनते हुए देखा 423 पे, नो डाउट स्टॉक ने थोड़ी बढ़त बनाई है बट उतनी तेज़ी से बढ़त नहीं देखने को मिली। आज का हाई ट्रिपल फोर रहा, यहाँ पे स्टॉक सस्टेन कर रहा है अभी ट्रेंड लाइन के ऊपर। तो अगर कल ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, क्योंकि यहाँ पे साइकोलॉजिकल लेवल भी है 425, तो यहाँ पे इसके ऊपर जाने में थोड़ी दिक्कत होगी। तो यहाँ अगर कल ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो स्टॉक यहाँ से नीचे आएगा, तो यहाँ सपोर्ट लेगा 410 के आसपास। 410 ही एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर बाय एनी मीन्स स्टॉक नीचे आता है और 410 का सपोर्ट टूट जाता है तो फिर नेक्स्ट सपोर्ट स्टॉक को 400 और 400 के बाद अपन को जो सपोर्ट मिलेगा वो 390 है। दो सपोर्ट रहेंगे फिर नीचे की दिशा में। तो अगर आप लोग कोई भी इसमें होल्ड करके रखे हो तो वहाँ पे थोड़ी समझदारी दिखाइएगा। ये कुछ लेवल्स हैं जहाँ पे आपको एग्जिट करना होगा। बात करें ऊपर की, तो ऊपर का अभी अंदाज़ा इतना ही है कि कल भी अगर स्टॉक बुलिशनेस दिखाता है तो पहले आपके ऊपर की दिशा में जो बड़ा हर्डल हैगा वो 450 है, वो भी यहाँ ट्रेंड लाइन के अंदर आएगा जो कि चैनल पे बात चल रहा है। यहाँ पे 450 सस्टेन कर लेता है तो यहाँ पे फिर से ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा एट अ 15 मिनट्स टीएफ, और फिर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक 475 तक चलने की कोशिश करेगा ऊपर की दिशा में। दोनों ही चीज़ें मैंने बता दी, दिशा बता दी कैसा चलेगा। बस जो मैंने आपको बताया है कि ज़्यादा होल्ड मत करिएगा, क्योंकि ipo लिस्टेड अच्छे हो रहे हैं बट उतने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ मैंने क्लियर कर दी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.